दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाले सभी खिलाड़ी हर मैच में अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं। जो खिलाड़ी किसी मैच में सबसे अच्छा प्रदर्शन करता है तो उसे मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिलता है। यह अवार्ड सभी खिलाड़ियों के लिए खास होता है क्योंकि इसके बाद टीम में उसे अपनी जगह पक्की लगने लगती है। कभी आपने सोचा है कि अगर मैन ऑफ द मैच मिलने के बाद किसी खिलाड़ी को मैच ही खेलने का मौका न मिले तो कैसा लगता होगा? भारतीय क्रिकेट में ही इसके कई उदाहरण मौजूद हैं। आज हम आपको उन चार भारतीय खिलाड़ियों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें मैन ऑफ द मैच मिलने के बाद भी उस फॉर्मेट में कभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने का मौका ही नहीं मिला। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Subarnam Badrinath T twenty IPL 2011 में करीब छप्पन की औसत से रन बनाने के बाद सुबर्णम बद्रीनाथ को भारतीय टीम के साथ वेस्टइंडीज दौरे पर जाने का मौका मिला। दौरे पर हुए एकमात्र टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में उन्हें डेब्यू करने का मौका मिला। उन्होंने इस मैच में सैंतीस गेंदों पर तैंतालीस रनों की पारी खेली। भारतीय टीम को इस मैच में सोलह रनों से जीत मिली और बद्रीनाथ को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिला। इसके बाद बद्रीनाथ को कोई भी टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का मौका नहीं मिला। इरफान पठान वनडे साल 2012 में भारतीय टीम श्रीलंका के दौरे पर गई थी। ये वही दौरा था जिसके पांच वनडे मैचों में रोहित शर्मा ने मात्र तेरह रन ही बनाए थे। इसी सीरीज के अंतिम मैच में इरफान पठान ने पहले बल्ले से 28 गेंदों में उनतीस रन बनाए और फिर गेंदबाजी में इकसठ रन देकर श्रीलंका के पांच बल्लेबाजों को आउट किया। भारत ने इस नजदीकी मैच को 20 रनों से जीत लिया था। इस प्रदर्शन के लिए इरफान पठान को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिला था। उसके बाद पठान को भारत के लिए कभी भी वनडे मैच खेलने का मौका नहीं मिला। अमित मिश्रा वनडे न्यूजीलैंड की टीम 2016 के अंत में तीन टेस्ट और पांच वनडे मैचों की सीरीज के लिए भारत दौरे पर आई थी। भारतीय टीम ने टेस्ट सीरीज तो आसानी से जीत ली, लेकिन चार वनडे के बाद दोनों टीमें दो दो की बराबरी पर थी। पांचवें वनडे में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ उनहत्तर रन बनाए। दो सौ सत्तर रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए कीवी पारी सिर्फ उनासी रनों पर सिमट गई। अमित मिश्रा ने छह ओवर में सोलह रन देकर पांच विकेट लिए। इस प्रदर्शन के लिए उन्हें मैन ऑफ द मैच के साथ ही सीरीज में शानदार प्रदर्शन करने के लिए मैन ऑफ द सीरीज का अवार्ड भी मिला। मिश्रा इतने बदकिस्मत रहे कि उन्हें इसके बाद भारत के लिए कभी भी वनडे मैच खेलने का मौका नहीं मिला। प्रज्ञान ओझा टेस्ट सचिन तेंदुलकर का आखिरी टेस्ट तो सभी को याद होगा। भारतीय टीम ने उस मैच को पारी और 126 रनों से जीत लिया था। इस मैच में भारतीय टीम के बाएं हाथ के स्पिनर प्रज्ञान ओझा ने दोनों पारियों में पांच-पांच विकेट चटकाए थे। मैच में उन्होंने नवासी रन देकर दस विकेट लिए। ओझा के टेस्ट करियर का ये सबसे बेहतरीन प्रदर्शन था और उन्हें मैन ऑफ द मैच भी मिला। इसके बाद ओझा को भारत के लिए कोई भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला। किसी भी खिलाड़ी के लिए इससे दुर्भाग्यपूर्ण कुछ नहीं हो सकता।